किसान भाईयों नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर अनिल कुमारतियागी और आप सब का हार्दिक स्वागत है जैविक खेती की मेरी दुनिया में आप देख रहे हैं अमेजिंग किसान चैनल आज मैं आप से दो विशो पर बात करूँगा और दो अलग अलग वीडियो प्रस्तित करूँगा पहली वीडियो है अमरूद की खेती आप कौन सी परजाती लगाए किसान भाईयों मुझे रोज कम से कम 40 से 50 फोन आते हैं और वाटसेप पर अलग बात होती है किसान जुड़ होते हैं बात करते हैं मुझे अच्छा लगता है लेकिन थोड़ा सा समय के प्रबंधन में प्रोब्लम हो गई थोड़ी सी समस्या है तो मैं एक बात आप से करना चाहूंगा कि आप मुझे मेरे जो वाटसेप नंबर है यह डवल 910-336138 मेरी यह आप से प्रार्थना है कि आप इस पर एक मैसेज दें कि मैं आपसे बात करना चाहता हूं तो आपको बात करने की आवश्यक्ता नहीं होगी मैं आपको कॉल करूंगा चूंकि जब मैं बात कर रहा होता हूं कहीं फिर दूसरा नंबर आएगा उस धर से फोन बजने लगता है तो फिर उसको मेरे को कॉ करना पड़ा है थोड़ इसी समय के प्रबंदन की हुआ है मुझे कोई बात नहीं है मैं देर तक जागूँ या कैसे भी प्रवल करूँ लेकिन आप से निश्चित रूप से में बात करूँगा ये मेरा वादा है चुकि इससे मुझे खुशी मिलती है जब साजा करते हैं बात करना चाहता हूं तो मैं आपको अवश्य करूँगा ये हुई पहली वाद दूसरी जो मेरे पास सबसे ज्यादा अधिक जो बाते पूछ रहे हैं किसान भाई वो दो बाते पूछ रहे हैं इसलिए मैं दो वीडियो बना रहा हूं पहली है कि हमें बताईए हम कौन सी परजा देखे किसान भाईयो जो परजाती मैंने लगाई है यह अवश्यक नहीं है कि यह परजाती आपके हां भी हो जैसे मैंने अपने हां L49 लगाई है एक जी विलास लगाई है और एक ललित लगाई है यह तीन लगाई है ललित में कुछ पोधे मेरे लगबग 50% बरफ खाना के जब मैंने पता किया हमारी और जो है नब बरफ खाना की कोई जादे नहीं जानते हैं और इसको नहीं पैसा तो जब मैं अपने हमने हमने एक अमेजिंग किसान वाटसेफ गरूप बना तो मुझे पता चला कि यह बरफ खाना गोला बोलते हैं इसको रजस्तान में और दोनो में कोई प्रोब्लम नहीं होगी तो अब यह सवाल उठता है कि हम कौन सी पर जाती देखो किसान भाईयों मैं यह नहीं कह सकता कि आप L49 ले या आप ललित लगाएं या जी विलास लगाएं या आप स्वेसा लगाएं या आप काईवान पिंक लगाएं यह तो निश्या आप यह उस पर काम करिए कि अपने आज पास देखिए कितनी नर्शरीं हैं कितने बाग बेसिकली आप बाग देखें मुक्यरूप से बाग देखें कि इन्होंने लगाई विय हैं और उनसे बात करिए कि आपकी यह प्रजाती कैसी चल रही है आपने इसका इसलेक्शिन ट्यों क होती है और जो हरियाना में होती है वह पूर्वी रफटर परदेश में हो जाए वह है इस पर जलवायू का बुद असर कौन पर जलवायू में कौन से होती हमारी और पिसली बार बारी समय जादा हुए जब कि राजस्थान और मद्य परदेश में बारिस कम हो दिए मद्य परदेश से एक मेरे किसान भाई है कोसिक जी जो जुड़े हुए हैं दोलपूर से उन्होंने बताया कि हमारा तो वाटर लेवल होगा तो जब वाटर लेवल नीचे चला गया तो पानी की कमी हो गई पानी का परबंदन अच्छा करना पड़ेगा तो ज़रूर नहीं कि हर परजाती आपके यहां पर होगा तो आपने आसपास पता करिए कौन सी परजाती होती है आपने करसी भी भाग से मिलिए उनसे भी पता करिए लेकिन निच्चे सब जगह बात करने के बाद ही आप करने के मुझे अब यह परजाती लगा लिए यह विया पहला पता दूसरा विया अपने आसपास बजार देखिए आपके यहां किस अमरूद की मांग जाता है जरूरी नहीं जो दिल्ली के आसपास है यह जिनके आसपास मंडी है तो वो उनके पास कौन सी ज़्यादा डिमांड आती है और अमरूद की सेल्फ लाइफ क्या है यानि उसे तोड़कर कितने दिन रख सकते हैं जैसे स्वेता, अलाबादी, सफेदा यह अमरूद ज्यादा दिन तक नहीं टकते है मैकसिमम आप यह सोचिए के सर्जियों में 3-4 दिन मैकसिमम आप रखेंगे अगर ठीक तरह तोड़ेंगे नहीं तो यह दो दिन में खराब होने वाला अमरूद बहुत मिठा अमरूद होता है बहुत अच्छा होता, इसकी स्किन बहुत पतली होती है और इसको आपको बड़े ध्यान से रखना पड़ता अगर आप तोड़ कर लाए और उपर से डाल दिया तो इसकी दूसरे अमरूद की इसकिन चिल जाएगी जो जो इसकी चाल है वो चिल जाएगी तो आपको ये भी ध्यान रखना कि आपको बजार तक तोड़ने से बजार तक लाने में कितना समय लगता है और इस परजाती को क्या ये सहन कर पाएगी या नहीं कर पाएगी और इसी परकार हमें किस समय तोड़ना है ये भी ध्यान रखना ये विया दूसरे तीसरा हुया क्या आप अपने आसपास सड़क पर या लोकल बजार उस उस हैं तो मैंने सोचा है कि मेरे पास करते हैं एक दो दुकांवालेसे मैं काम करते हैं उनन को भी बठाओंगा और मैं ब्लूख ममार रख से पढ़ा पर हमें सबसे अनुभवी हैं तो हमें उनका भी फाइदा उठाना चाहिए तो यह भी देखना है कि क्या इतनी इतने पेड़ हैं आपके पास में जो आप लोकल बाजार में बेज़ें मेरे पास एक यहां सैनी साहब है मुझे नाम नहीं यादा रहा सीडिकी के पास गाउंव और इस तरह से बिखता है कि उन्होंने इस परकार चुनाओ किया विया कि अमरूत के बाग को तीन हिस्सों में बाढ़ दिया तो बरसात में भी फसल लेते हैं फरवरी मार्च में भी लेते हैं और सर्थियों में भी लेते हैं नौम बर्दिसम नमर में लेते हैं तो उनका ब दो परजाती जरूर लगए और ये देखें कि आपको आस-पास में से जितनी भी हैं सलेक्ट करके कम से कम दो परजाती लगए अरे एक की अच्छी मांग नहीं होगी तो दूसरे की तो होगी यह हम देख सकते हैं इस प्रकार यह हुआ इसका जो है न कि कितने परकार की परजा परजाती हो सकती है और जो आपके डिस्टिक हट्टी कल्चर होते हैं यानि जिला बागवानी अधिकारी होते हैं उनसे भी मिलिए उनसे भी पता करिए जरूर नहीं आप उस पर निर्ने ले निर्ने बाद में होगा आप पॉइंट रखिए फिर इन बातों को लेकर आप हम नहीं बता सकते हैं तो यह हुई आप कौन सी परजाती लगाएंगे हम तो सलहा दे सकते हैं निर्ने आपको ही लेना है मेहनत आपको ही करनी है और ध्यान रहे अगर आप सची लगन और निस्ठा से करेंगे तो इसमें नुकसान नहीं होगा यह देख लेकर और अमरूद ले तो उनमें उचित खाद परबंदन उचित शिचाई परबंदन सब तरह का काम करना परेगा इसी के साथ फिर एक बार मेरी आप लोगों से विनम्र प्रार्थना है कि आप जो छुट्टी के दिन होते हैं उनमें फोन कॉल करिए और फोन कॉल की बजाए आप जो है ना फोन क भी लगता है कि नहीं करूँगा आप अमेजिन किसान गुरुप से जुड़िए वहाँ पर अपनी बात रख दिए आप अगर मैं ठीक नहीं कर रहा हूं तो यह भी करिए मेरा उद्दे से मैं इसमें एक्सपर्ट नहीं हूँ मेरा उद्दे से जो मैं काम करता हूं उसमें जो अच्छाई और बुराई मुझे पता चलती है यह खराब है वो मैं आपसे साजा करता हूं इसी के साथ आप सब का धन्यवाद नमस्कार जैहिंद जैभारत